Hello students, this is me MuDita and once again welcome back to MuDita IAS WaRriors. So students, most important diagram और डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी और ये क्वेश्चंस आपको ज़रूर, ये डायग्राम आपको ज़रूर करके जाने हैं क्योंकि यहाँ से आपको क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेगा। अगर हम डायग्राम की बात करें तो आपके पास केवल एक ही चैप्टर बचता है जो बायोलॉजी का है, life process, वहीं से आपको अच्छे खासे डायग्राम क्वेश्चन मिलने वाले हैं और CBSE ने पहले ही क्लियर किया है कि इस बार सभी तरह के क्वेश्चन दिए जाएंगे, case based diagram, competency based. So यहाँ पे देख लेते हैं Most Important Diagram. चैप्टर सिक्स से सबसे पहला जो आपका डायग्राम आता है बहुत ही इजी है, बट आप कोई भी डायग्राम को स्किप नहीं कर सकते। तो नंबर वन है, इसे देख के आप लोग समझ गए होंगे ये किसका है, हमारा स्टोमेटा का डायग्राम है। तो यहाँ पे तीन चीज़ें लोकेट की जाती हैं और आपको पता होनी चाहिए, हो सकता है किसी एक चीज़ को मिस कर दिया जाए और पूछा जाए। ये जो यहाँ पे नज़र आ रहे हैं इन्हें हम बोलते हैं गार्ड सेल, जो इसके ओपनिंग एंड क्लोजिंग में हेल्प करते हैं। दिस इज स्टोमेटल पोर और यहाँ पे जो एक लिक्विड या फ्लूइड है उसे हम बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट। तो इन तीन चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ मिस कर सकता है या फिर इस तरीके का आपको डायग्राम देके और बोल सकता है कि ये किस चीज़ में प्लांट के हेल्प करता है, तो आपको ऑप्शन दे देगा गैस एक्सचेंज, तो आपको पता होना चाहिए गैस एक्सचेंज में, ठीक है, ट्रांसपीरेशन के टाइम पे और जो प्रेशर जनरेट होता है ट्रांसपीरेशन के टाइम वहाँ पे इस तरीके का फंक्शन पूछ सकता है। साथ में जब फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है तो ओ टू बाई प्रोडक्ट बनता है, ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट बनता है और ऑक्सीजन को रिलीज करने में, सी ओ टू को लेने में यानी गैस एक्सचेंज में, तो इस तरीके से किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछ सकते हैं और कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन में डायग्राम क्वेश्चन भी इंक्लूड होते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, जो हमारा नेक्स्ट डायग्राम है nutrition in amoeba. So nutrition in amoeba पे भी आपसे डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किसी एक स्टेप को मिस कर सकते हैं या फिर इस डायग्राम के बेस पे आपको पूछ सकते हैं कि सूडोपोडिया क्या है, फूड वैक्यूल क्या है। तो ये मैंने आपको पढ़ाया भी था, तो ये भी आपको एक बार थोड़ा सा देख लेना है। जब भी हमारा फूड यहाँ पे आता है, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग अमीबा अपना शेप चेंज करता है। जब फूड ये इनटेक करता है इस प्रोसेस को सूडोपोडिया बोलते हैं और जब ये फूड पूरा अंदर ले लेता है डाइजेशन के लिए तो इसे फूड वैक्यूल बोलते हैं। तो इस चीज़ को भी आपके स्टेप्स आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो हमारा डायग्राम है, Most Important Diagram, ये एलिमेंट्री कैनाल का डायग्राम है। यहाँ से दो तरीके के क्वेश्चन आपके लिए बनते हैं। सबसे पहले तो आपको सीक्वेंस पता होना चाहिए, सीक्वेंस पता होना चाहिए किस तरीके से एलिमेंट्री कैनाल का सीक्वेंस है। नंबर टू है आपके पास डाइजेस्टिव एंजाइम्स, जितने डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं कहाँ पे कौन सा एंजाइम रिलीज होता है उसका भी सीक्वेंस विद नेम पता होना चाहिए।
देखिए अगर हम माउथ से स्टार्ट करें तो सबसे पहले यहाँ पे होता है माउथ, फिर टंग, फिर ये आपकी जो फूड पाइप है इसको हम क्या बोलते हैं, ओसोफेगस बोलते हैं। इसके बाद फूड पाइप से हम जाते हैं स्टमक की तरफ, तो ये आ गया आपका स्टमक। फिर हमारा आता है स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर ये आपका आ गया लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है, फिर अपेंडिक्स और फिर एनस। आपको ये सीक्वेंस पता होना चाहिए कि माउथ, माउथ से जाएगा ओसोफेगस, फिर जाएगा स्टमक, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर लार्ज इंटेस्टाइन। इस तरीके से ये पूरा सीक्वेंस पता होना चाहिए और इनके नाम, क्योंकि एग्जाम में वो लेबल करके दे देगा ये लाइन, ठीक है, और यहाँ पे फर्स्ट लिख देगा, यहाँ पे सेकंड लिख देगा और बोलेगा कि इसका आइडेंटिफाई करो कि ये क्या है, ठीक है। सेकंड थिंग, दूसरी तरीके से पूछ सकता है कि यहाँ पे लेबलिंग कर दी और बोलेगा कि यहाँ पे कौन सा डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज होता है बताइए। तो अगर उसने स्टमक कर रखा है तो आपको पता होना चाहिए स्टमक में कौन सा डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज होता है, पेप्सिन। अगर यहाँ पे उसने स्मॉल इंटेस्टाइन में कर रखा है और पूछा डाइजेस्टिव एंजाइम बताइए तो वो आपको पता होना चाहिए। या फिर माउथ में कर रखा है तो पता होना चाहिए सलाइवरी एमाइलेज। तो यहाँ पे एक तो सीक्वेंस याद करना है, दूसरा साथ के साथ इसका आपको डायग्राम को देखते हुए याद करना है कि कौन सा डाइजेस्टिव एंजाइम कहाँ पे सिक्रीट होता है। अगला जो हमारा इंपॉर्टेंट डायग्राम है वो है ह्यूमन हार्ट का। तो ह्यूमन हार्ट के आपके दो डायग्राम है, एक डबल सर्कुलेशन वाला, एक ये वाला। तो यहाँ पे आपको इतनी सारी चीज़ें ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे क्या-क्या देखना है, सबसे पहले यहाँ पे लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी होता है, this is aorta, right pulmonary artery, ठीक है, यहाँ पे right auricle, pulmonary vein, pulmonary vein, left auricle, ये करना है आपको, राइट वेंट्रिकल, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको करनी है, बाकी चीज़ें आपको नहीं करनी है। और वॉल्व्स देखने होते हैं आपको कि यहाँ पे वॉल्व होता है, इतनी चीज़ें देखनी है। तो यहाँ पे बस आपको इनमें से कोई चीज़ आइडेंटिफाई करने को दे सकता है कि अरोटा का मिस कर दिया और यहाँ पे आपको लेबलिंग कर दी ए है तो इसको आइडेंटिफाई करो, तो ये डायग्राम भी आपको ध्यान से देख के जाना है। अगला हमारा आ जाता है रेस्पिरेशन से। रेस्पिरेशन से मैंने आपको वो पाथवे भी बताया था कि आपको पाथवे करना है किस तरीके से ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, ठीक है। तो, तो थियोटिकल क्वेश्चन में आ गया है तो उसको आप करेंगे। दूसरा ये है आपको इसका भी आपको सीक्वेंस याद होना चाहिए कि सीक्वेंस कैसे होता है। यहाँ पे आपका स्टार्ट होता है नोजल कैविटी, जो पैसेज है नाक से स्टार्ट होता है, तो यहाँ से पहले ये होता है, इसके बाद फारियान होता है, फिर लारियान होता है। अब फारियान और लारियान बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं, तो यहाँ पे सीक्वेंस में बच्चे कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, पहले फारियान आएगा या पहले लारियान आएगा। ऊपर तो सबको पता है कि यहाँ माउथ होगा, माउथ कैविटी होगी, नोजल कैविटी होगी, नीचे का भी पता है। फारियान और लारियान में हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आपको इतना याद रखना है पी ऊपर रहेगा, एल नीचे रहेगा।
फारियान थोड़ा सा जस्ट माउथ के साथ जो कनेक्ट होता है ना यहाँ पे होता है, और लारियान ये वाला डक्ट होता है जहाँ पे कंबाइन होते हैं, ठीक है, थोड़ा सा निकला होता है। लारियान यहाँ पे होता है, वॉइस कॉर्ड के पास होता है। तो हमेशा याद रखना है पी, पी से पैरट, पी हमेशा ऊपर रहेगा, पी से पापा भी होता है, पी हमेशा ऊपर रहेगा, एल हमेशा नीचे रहेगा। इसको ध्यान रखना है कि फारियान पी हमेशा ऊपर, एल हमेशा नीचे, तो आपको सीक्वेंस में दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद फिर यहाँ पे आपको नोजल पैसेज, फिर फारियान, फिर लारियान, इसके बाद आपको मिल जाएगा ट्रेचिया, ट्रेचिया के बाद हमारा रिंग ऑफ कार्टिलेज, और रिंग ऑफ कार्टिलेज आपको रिंग ऑफ कार्टिलेज, ठीक है, यहाँ पे एक, यहाँ से भी एक क्वेश्चन बनता है रिंग ऑफ कार्टिलेज से भी। इसके बाद यहाँ पे आपको ब्रोंकलीज और ये, ये सीक्वेंस याद रखना है, ये जो सीक्वेंस है इसको याद रखना है, ठीक है। और इसका तो आपको अलग से डायग्राम दिया जाएगा, वो आपको ये वाला जो डायग्राम है ये अलग से दिया जाएगा, तो ये भी आपको देखना है। अगला जो डायग्राम है वही हमारा double circulatory system, human heart का डबल सर्कुलेटरी सिस्टम क्यों कहते हैं, ये वाला डायग्राम आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था। अब यहाँ पे देख लीजिए किस तरीके से जो बॉडी में ब्लड फ्लो होता है, पल्मोनरी आर्टरी टू लंग्स जाता है, this is your vena cava, this is your aorta, ठीक है, पल्मोनरी वेन फ्रॉम लंग्स। अब यहाँ पे लंग कैपिलरी दिखाई हुई है, यहाँ दिखाया हुआ है आर्टरी टू लंग्स एंड यहाँ पे pulmonary vein to from lungs, ठीक है। और यहाँ पे आपको नीचे दिखाया हुआ है कि किस तरीके से आर्टरीज और वेन है। आर्टरी हमेशा ऑक्सीजन वाला, ऑक्सीजन रिच ब्लड को कैरी करती हैं, जबकि वेन हमारा सी ओ टू रिच, जिसे हम बोलते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, और इसको हम बोलते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड या फिर ऑक्सीजन वाला ब्लड कैरी करती हैं। लेकिन जो पल्मोनरी आर्टरी होती हैं वो उसका रिवर्स काम करती हैं, ठीक है। पल्मोनरी आर्टरी जो पल्मोनरी आर्टरी होती हैं वो सी ओ टू वाला ब्लड कैरी करती हैं, और पल्मोनरी वेन जो होती हैं वो प्योर ब्लड को कैरी करती हैं। प्योर इम्प्योर नाम से भी बोला जाता है। तो इस तरीके से मेन फंक्शन आपको याद रखना है किस तरीके से बॉडी से हार्ट तक लाया जाता है और हार्ट से बॉडी तक ले जाया जाता है, ठीक है। तो ये वाला जो डायग्राम है इसे भी आपको ध्यान से देखना है। अगला ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम का डायग्राम है। यहाँ पे भी आपको इस तरीके से बस सिंपली याद होना चाहिए कि किडनी, किडनी से हमारे कनेक्ट होते हैं क्या, यूरेटर कनेक्ट होते हैं, दो ट्यूब्स होती हैं, फिर यहाँ पे आपके पास होता है यूरिनरी ब्लेडर और फिर होता है यूरेथ्रा। तो यहाँ पे किसी भी एक चीज़ को मिस कर देगा, पूछ लेगा ये ट्यूब्स को क्या बोलते हैं, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए इन्हें क्या बोलते हैं, यूरेटर बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, यूरिनरी ब्लेडर बोलते हैं। और यहाँ से आपका एक तो डायग्राम का क्वेश्चन और दूसरा जो यूरिन फॉर्मेशन वाला क्वेश्चन है, ठीक है, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, फिर रीएब्जॉर्प्शन, ठीक है, और कलेक्टिंग डक्ट में कलेक्ट करने वाला, तो वो दोनों चीज़ आपको करना है। डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आता है तो यहाँ से आपका छूटना नहीं चाहिए कि किडनी है तो लेफ्ट किडनी, राइट किडनी, ठीक है, यहाँ पे अरोटा भी कनेक्ट होता है, ये आपको देख के जाना है, वेना कावा, यूरिनरी ब्लेडर और यूरेटर। तो आपको किडनी में बस इतना ध्यान रखना है जब भी एक्सक्रीटरी सिस्टम आएगा, सॉरी, तो वो आपको इस तरीके से बना के देगा कि ये है हमारा किडनी, यहाँ पे दो ट्यूब लगी है, यूरिनरी ब्लेडर है और यूरेथ्रा है, बस इतना आपको देखना है सीक्वेंस।
नेक्स्ट है हमारा ये diagram structure of nephron. Nephron काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये जो मैं आपको बोलती हूँ यूरिन फॉर्मेशन, तो यहाँ पे आपको यूरिन फॉर्मेशन में, अ, या तो थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी MCQ में भी पूछ सकता है और डायग्राम में भी पूछ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको देखना है क्या क्या होता है। ये tubular part of the nephron है, ये ग्लोमर, अ, बमन कैप्सूल है, ठीक है, रेनल वेन है। और यहाँ पे आपको मैंने कॉन्सेप्ट इन मिनट्स में यूरिन फॉर्मेशन को अच्छे से एक्सप्लेन किया है विद इन 1, 2 और 3 मिनट। सो वहाँ से देखिए आप यूरिन फॉर्मेशन वाले कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लेंगे। ये कलेक्टिंग डक्ट है जहाँ पे कलेक्शन होता है, ठीक है। तो ये वाला जो डायग्राम है ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 6 चैप्टर से जितने डायग्राम है वो सभी बनते हैं, क्योंकि बायोलॉजी का ही आपका डायग्राम आता है और किसी चैप्टर में term 1 में डायग्राम नहीं बनते। दूसरा ये डायग्राम आपका बनता है चैप्टर 11 से, human eye and colourful world. तो प्रिज्म पे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए जो प्रिज्म होता है इस तरीके से होता है और जब हम इसमें वाइट लाइट डालते हैं तो ये इस तरीके से स्कैटर होता है विद इन 7 कलर, ठीक है। और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, डिस्पर्जन बोलते हैं। जब ये बाहर निकलेगा तो ऐसे 7 कलर में ही निकलेगा। अगर हम इसके सामने एक और प्रिज्म रख दें जो कि हम रिवर्स रख दें तो क्या होगा, ये 7 कलर इसके अंदर एंटर करेंगे और फिर बाहर निकलेंगे तो अगेन वाइट लाइट में। इसी तरीके से इसके आगे एक और प्रिज्म लगा दें, यहाँ पे एक और प्रिज्म लगा दें, इस तरीके से वो सीक्वेंस भी पूछ सकता है, इस प्रोसेस को पूछ सकता है कि यहाँ पे क्या प्रोसेस हो रहा है, डिस्पर्जन हो रहा है, या फिर यहाँ पे पूछ सकता है कि एंगल्स के नाम बताइए। जब यहाँ पे लाइट एंटर होती है तो हम यहाँ पे एक नॉर्मल लाइन ड्रॉ करते हैं, ठीक है, 90 डिग्री, तो यहाँ पे एक एंगल होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंट। यहाँ पे नॉर्मल लाइन के साथ एंगल बनेगा, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। तो ये होगा एंगल ऑफ इंसिडेंट, जो लाइन आ रही है उसके साथ जो एंगल बनाएगा वो एंगल आई होगा, ठीक है। यहाँ पे जो थोड़ा सा उसमें डेविएशन आया वो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होगा। फिर यहाँ पे आपसे इमरजेंट एंगल पूछेगा। तो इस तरीके से ये लोकेट कर सकते हैं और ये भी आपसे पूछ सकता है। जैसा कि मैंने इस डायग्राम पे दिखाया हुआ है, एनसीईआरटी की बुक में आपको ये डायग्राम मिल जाएगा कि यहाँ पे कौन सी इंसिडेंट रे है, कौन सी रिफ्रैक्टेड रे है, कौन सी इमरजेंट रे है, ठीक है। यहाँ पे ऐसे लेबलिंग किया होगा कि आर एस है तो ये कौन सी रे है, ये वाली रे कौन सी है, ये इंसिडेंट है, रिफ्रैक्टेड है, ठीक है, इमरजेंट रे है, इनके साथ बनने वाले एंगल्स के क्या नाम है। तो इस तरीके से इस डायग्राम को भी आपको ध्यान से देखना है। एनसीईआरटी का डायग्राम है, केवल 6 चैप्टर से और 11 चैप्टर से ये डायग्राम आपके लिए बनते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। अब यहाँ से देखिए क्वेश्चन देख लीजिए किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, सैम्पल क्वेश्चन पेपर का है 2021, जो अभी term 1 के लिए क्वेश्चन पेपर आया था, सैम्पल पेपर आया था। अब देखिए यहाँ पे लेवलिंग कर रखी है फर्स्ट सेकंड थर्ड, और यहाँ पे आपको कुछ दिखाया हुआ है ना इस तरीके से डॉटेड पार्ट में, और यहाँ पे आपको ऑप्शन दे रखा है, आपको सही ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि trachea it is supported by bony ring of conducting inspired air. Ribs को बोल रखा है when breathe out and ribs are lifted. Alveoli thin walled sac like structure for exchange of gases. Diaphragm it is pulled up when the breathe in. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है इस डायग्राम के अकॉर्डिंग, करेक्ट आंसर क्या है? तो यहाँ पे सी करेक्ट ऑप्शन है, alveoli thin walled sac like structure for exchange of gas. C is the correct answer according to this diagram. तो इस तरीके से वो जरूरी नहीं है कि सीधा लेबलिंग में नाम ही पूछ ले, फंक्शन भी पूछ लेगा, ठीक है। तो आपको अच्छे से जब आपको नाम पता होगा तभी फंक्शन पता होगा। अब देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है और यहाँ पे आपको कुछ इमेज में थोड़ा सा मैं जूम करके दिखा दूँ, इस तरीके से है। यहाँ पे आपको लेबल किया हुआ है फर्स्ट, ठीक है, स्टमक में आपको लेबल किया है सेकेंड, ये है आपका माउथ, ये है स्टमक और ये आपको दिखा रखा है, ठीक है, इस इंटेस्टाइन का पार्ट। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि यहाँ पे कौन से एंजाइम रिलीज होंगे, ठीक है। तो देखिए माउथ में हमारा कौन सा होता है, एमाइलेज या सलाइवरी एमाइलेज, स्टमक में होता है पेप्सिन और स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है ट्रिप्सिन। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा, बी। तो आपको ऑप्शन पहले चेक नहीं करने हैं, आपके दिमाग में खुद आना चाहिए कि भाई माउथ में एमाइलेज होता है, एस एमाइलेज होता है, ठीक है। स्टमक में हमारे पास होता है H C L and pepsin, small intestine में ट्रिप्सिन एंड लिप्स, लिपेज होता है। तो आपका बी जो है वो करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको दे रखा है, देखिए डबल सर्कुलेटरी सिस्टम दे रखा है और यहाँ पे आपसे, यहाँ पे भी अगेन आपसे फंक्शन पूछने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, कि the figure given below shown systematic plant blood circulation human, identify the correct label for its function. इसके फंक्शन का करेक्ट लेबलिंग बताइए। अब इसको आप ध्यान से ऑप्शंस को पढ़ लीजिए। पल्मोनरी वेन के बारे में ये बोल रहा है कि पल्मोनरी वेन वो होती है जो इम्प्योर ब्लड को कैरी करती है। मैंने अभी आपको बताया था जो वेन होती है वो इम्प्योर ब्लड को कैरी करती है, बट पल्मोनरी वेन एक एक्सेप्शन केस होता है, ऐसी वेन होती है जो प्योर ब्लड को कैरी करती है। तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया ना। Pulmonary artery take blood from lungs, ये भी गलत हो गया। अब यहाँ पे आपको सही आंसर बताना है, ठीक है, तो सही आंसर आप लोग को बताना है, तो उसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, यहाँ पे डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, vena cava take blood from body parts to this, ठीक है, D. So D is the correct answer. यहाँ पे आपका बी था। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे आपका हो गया डी ऑप्शन। इस तरह के डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, फंक्शंस भी पूछे जा सकते हैं। अब यहाँ पे आपसे बोल रहा है कि भाई ये डायग्राम देखिए, ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का डायग्राम है, यहाँ फर्स्ट, यहाँ सेकंड, यहाँ थर्ड, यहाँ फोर्थ। यहाँ पे आपको लेबलिंग कर दिए, पहले तो आप आइडेंटिफाई करिए, फिर आपको इनका फंक्शंस भी पता होना चाहिए। मुंह में ये माउथ को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है, ये थर्ड आपका इंटेस्टाइन के पास है, ये ला, ये इंटेस्टाइन के पास है। अब यहाँ पे बताइए, यहाँ पे आपको टेबल दे दी है कि जो हमने first second third fourth label किए हैं और यहाँ पे फंक्शंस दे रखे हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको पार्ट दे रखा है और यहाँ पे आपको फंक्शन दे रखा है और बोला है कि आप इसका मैच दी कॉलम करिए, सही मैच करिए।
सो देखिए यहाँ पे दे रखा है फर्स्ट पार्ट, तो फर्स्ट पार्ट क्या था, माउथ था। माउथ का काम क्या होता है, the length of is depends on food organism, तो ये तो नहीं है। Initial phase of starch digestion, तो ये है जो हमारा माउथ है वहाँ पे क्या होता है, जो स्टार्च होता है, शुगर होता है, कार्बोहाइड्रेट, उसका डाइजेशन होता है, माउथ से स्टार्ट होता है। तो फर्स्ट के लिए हमारा ऑप्शन क्या होगा, बी होगा, ठीक है। इसके बाद सेकेंड पार्ट जो है वो हमारा बोल रहा है, second part increase the efficiency of lipase enzyme, ठीक है। तो सेकेंड पार्ट के लिए हमारा हो जाएगा सी, और थर्ड पार्ट के लिए, थर्ड पार्ट के लिए हो जाएगा डी, थर्ड के लिए हो जाएगा डी, सेकंड के लिए हो जाएगा सी, फर्स्ट के लिए हो जाएगा बी एंड फोर्थ के लिए हो जाएगा ए। इस तरीके से हम मैच करेंगे। जो फोर्थ है वो क्या है, the length of this depend on the food. So इस तरीके से पहले इसको आपको मैच करना है, इसके बाद फिर यहाँ पे चेक करना है कि कौन सा होगा। तो हमने क्या बोला, फर्स्ट के लिए आपका बी होगा, सेकंड के लिए सी, थर्ड के लिए डी और फोर्थ के लिए ए, यानी बी जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। तो इस तरीके से आपको फंक्शनिंग भी पता होना चाहिए, फंक्शन भी वो आपसे डायग्राम के बेस पे करेगा। अब आपको यही नहीं पता होगा कि भाई ये पार्ट कौन सा है तो आप उसका फंक्शन कैसे बताओगे, यही नहीं पता कि स्मॉल इंटेस्टाइन में कौन सा एंजाइम रिलीज होता है तो आप उसका फंक्शन कैसे बताओगे, ठीक है। तो आपको इस तरीके से फंक्शन भी पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन ये आप लोग देख सकते हैं प्रिज्म में, प्रिज्म बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको देखिए दिया हुआ है कि prism A B C with B C as base is place different orientation, a narrow beam of light is incident on prism as shown in in which of the following after dispersion third colour from the top of the spectrum correspond the colour of the sky, why. ठीक है, एक तरह से इनडायरेक्ट फॉर्म में क्वेश्चन पूछ रहा है और यहाँ पे आपको सीक्वेंस दे रखा है कि अगर ऐसे होगा तो होगा, ऐसे होगा, ये वाला, ये वाला, ठीक है। क्या पूछ रहा है कि कलर ऑफ स्काई स्कैटर होगा, स्कैटरिंग के बारे में बोल रहा है। तो यहाँ पे करेक्ट, यहाँ पे देखिए फिनोमेना को डायग्राम के साथ लिंक किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, बी वाला जो पोर्शन है ये सही होगा, ये वाला जो डायग्राम है ये करेक्ट होगा। तो इस तरीके से आपको अलग-अलग ओरिएंटेशन में पूछा जा सकता है, B is the correct answer. तो आप लोग को इन डायग्राम को बहुत अच्छे से देख के जाना है। आपको छः से सात क्वेश्चन, कम से कम छः से सात क्वेश्चन या five to six question diagram based direct मिलेंगे। अगर आपने इतना कर लिया तो भी आपके सिंपल से सोचिए डायरेक्ट क्वेश्चन इतने सॉल्व हो जाएंगे बिना कुछ हार्डवर्क किए। तो इन्हें ज़रूर कर लें सबसे पहले। सो, ये थे diagram based question. I hope आप लोग समझ गए होंगे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कौन से डायग्राम करने हैं। सो, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें।